जानिए ऐसी पाँच चीजें जिन्हें घर में रखकर आप अपनी किस्मत चमगा सकते हैं नमस्कार आपका स्वागत है माई जूतिश में Water fountain आप अपने घर में अपने घर के आकार के आधार पर छोटा या बड़ा water fountain रख सकते हैं आप अपने घर में water fountain को उत्तर दिशा, पूर्व दिशा या उत्तर पूर्वी दिशा में भी रख सकते हैं Water fountain को घर में रखने से आपके आर्टिक स्थिती अच्छी हो जाएगी Natural plants आप अपने घर में money plant या bamboo का पौधा ज़रूर रखें और इस चीज का ध्यान रखें कि वे सीधा उपर की तरफ जाए इसलिए उसे किसी पोल के सहारे खड़ा कर सकते हैं ताकि वे अराम से उपर चड़ सके इसी money plant पौधे को आप अपने घर में दक्षिन पूर्व या दक्षिन पूर्वी दिशा में रख सकते हैं इस बात का ध्यान रखें कि पौधा नीचे की तरफ नहीं पहले उपर की तरफ ही बढ़ना चाहिए जिससे आप भी पौधे की तरह तेजी से तरक्की कर सकें धन्वंत्री भगवान धन्वंत्री को आपको अपने घर में जरूर रखना चाहिए भगवान धन्वंतरी का जन्म समुंदर मंधन के द्वारा माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि भगवान धन्वंतरी अपने हाथ में कलश लेकर प्रगट हुए थे आप बजार से भगवान धन्वंतरी की मेथल से बनी मूर्ती खरीच सकते हैं या फिर उनकी तस्वीर की छाया प्रती प्रिंट करवा सकते हैं भगवान धन्वंतरी की मूर्ती या छाया प्रती को आप अपने घर के उत्तर पूर्थ दिशा में रखें उनके आगे जल से भरा हुआ तांभे या सिल्वर का छोटा सा कलश रखें कलश में रखे जल का उप्योग आप सुभा, शाम, पानी पीने को कर सकते हैं ये जल आपके लिए Immunity Booster की तरह काम करेगा और आपके सेहत बहतर होगी लाल रंग अपने घर के दक्षिन दिशा में रखें आप इसका उप्योग पर्दे के रूप में, दीवार के रूप में या किसी painting के रूप में कर सकते हैं ऐसा करने पर आपको संसार में प्रसिद्धी प्राप्त होगी इसके अरिक्ट आप गुलाब का इत्र या गुलाब का फ्लास भी घर में रख सकते हैं ताकि इत्र की खुश्पू की तरह आपकी प्रसिद्धी भी चारों दिशाओं में फैले। दीवार घड़ी आपको अपने घर की पश्चिन दिशा की दीवार पर मैटल की दीवार घड़ी ज़रूर लगानी चाहिए। शेयन कक्ष में टेबल के आसपास या जहां आप सोते हैं उस जगापर दिवार घड़ी नहीं लगानी चाहिए। यह आपके विकास को रोकते का कारे करती है। अगर आप घड़ी को पश्चिन दिशा में लगाते हैं तो आपके शुद्ध मुनाफे में भरोतरी होगी। वे भी बहुत ही कम समय में। तो इस तरह आप इन पास चीजों को अपना कर अपनी तरक्की, विकास, प्रसिधी और स्वास्त का लाब उठा सकते हैं। इसलिए इन पास तरीकों को अपना कर जरूर देखें। धन्यवाद। आज की वीडियो में इतना ही हमारी वीडियो को लाइक करना और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।